भाराष्ट्रचा वीर भुमित येनाची संधी मलाली याचा मला अतीशय आनन्दा है में ज्याना कोटी-कोटी वंदन करतो साथ यो ये केवल एक संयोग नहीं है कि भारत की अनेक महान विबूत्यों का समन्द महाराष्ट्र की धर्ती से रहा है ये इस पुन्य भुमिका इस बीर भुमिका और इस तपो भुमिका प्रभाव है इस धर्ती पर आज माता जी जाओ मासाब जैसी मात्र शक्ति ने छत्रपती सिवाजी महाराज जैसे महानायक को गड़ा इसी धर्ती ने देवी अहल्या बाई होलकर रमा बाया मेड कर जैसी महान नारिया हमें दी इसी धर्ती ने लोकमान्य तिलक, वीर सावरकर, आनन कनहरे, दादा साफ पोटनीस, चाफे करवंदू जैसे अनेक सपूत हमें दिये नासिक, पंच बटी की इस भूमी में प्रभू स्री राम ने काफी समय बिताया था मैं आज इस भूमी को भी नमन करता हूँ, स्रद्धा पुर्वक प्रणाम करता हूँ मैंने अहवान किया था कि जन्वरी तक हम सभी बाई जन्वरी तक हम सभी देश के तिर्टस्थानों की मंदिरों की साफ सफाई करें, स्वच्छता का अभियान चलाएं आज मुझे काला राम मंदिर में दर्शन करने का मंदिर परिशर में सभाई करने का सवभाग्य मिला है मैं देश वासियों से फिर अपना आगरह दोराऊंगा कि राम मंदिर में प्राण प्रतिश्टा के पावन अस्वर के निमित देश के सभी मंदिरों में सभी तिर्ट खेत्रों में स्वच्छता अभियान चलाएं अपना स्रमदान करें मेरे युवासात्यों हमारे देश के रुष्यों मुनियों संतों से लेकर सामान्य मान्वी तक सभी ने हमेशा युवास शक्ति को सर्वो पर ही रखा है श्री अर्विन तो कहते थे कि अगर भारत को अपने लक्ष पूरे करने है तो भारत के युवाओं को एक स्वतंत्र सोच के साथ आगे बढ़ना होगा स्वामी विवेकरन जी भी कहते थे भारत की उमिदें भारत के युवाओं के चरित्र उनकी प्रतिवद्धता पर्टी की है उनकी बाउधिकता पर्टी की है सी औरविंदो स्वामी विवेकरन का ये मारदर्शन आज 2024 में भारत के युवाओं के लिए बहुत बड़ी प्रेणना है आज भारत दुनिया की तौप फाइव एकोनोमे में आया है तो इसलिए भारत के युवाओं की ताकत है आज भारत दुनिया के टौप थ्री स्टार्ट अप इकोसिस्टिम में आया है तो इसके पीछे भारत के युवाओं की ताकत है आज भारत एक से बढ़कर एक इनोवेशन कर रहा है आज भारत रिकॉर्ड पैटेंट फाइल कर रहा है आज भारत दुनिया का बड़ा मैनुफेक्टरिंग हब बन रहा है तो इसका आधार भारत के युवाओं है भारत के युवाओं का सामर्थ है साथियों समय हर किसी को अपने जीवन काल में एक सुनहरा मोका जरूर देता भारत के युवाओं के लिए समय का वो सुनहरा मोका अभी है अमरुत काल का ये काल खंड है आज आपके पास मोका है इतिहास बनाने का इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने का आप याद करिए आज भी हम सर एम विश्वे स्वरया की याद में इंजिनियर्स डे मनाते हैं उन्होंने उन्निस्वी और बारवी सतार्दी में अपना जो इंजिनियरिंग कौशल दिखाया उसका आज भी मुकाबला मुश्किल है आज भी हम मेजर ध्यानचन को याद करते हैं उन्होंने होकी की स्टीक से जो जादू दिखाया वो आज तक लोग भूल नहीं पाएं आज भी हम भगसी चंद से करादार बटुकेश्वर दत जैसे अंगिनत क्रांतिकारियों को याद करते उन्होंने अपने पराक्रम से अंग्रेजों को पस्त करके रख दिया था आज हम महराश्त की वीर भूमी पढ़ा हैं आज भी हम सभी महत्मा फुले सावित्रिभाई फुले को इसलिए याद कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने शिक्षा को सामाज एक ससक्तिकरण का एक माध्यम बनाया आजादी के पहले के कालखण में ऐसे सभी महान व्यक्तित्व ने देश के लिए काम किया वो जीए तो देश के लिए वो जुझे तो देश के लिए उन्होंने सपने संजोए तो देश के लिए उन्होंने संकल्प किये तो देश के लिए और उन्होंने देश को नई दिशा दिखाई अब अमरुत काल के इस काल खण में आज बोधाईत्व आप सभी मेरे युवाज साथ्यों के कंदों पर है अब आपको अमरुत काल में भारत को नई उचाई पर ले जाना आप ऐसा काम करिये कि अगली सताब दिमें उस वक्त की पीड़ी आपको याद करें आपके प्राकर्म को याद करें आप अपने नाम को भारत और पुरी दुनिया में दुनिया के इतिहास में स्वन अक्षरों में लिख सकते इसलिए मैं आपको 21 सदी के भारत की सबसे सवभागे साली पीड़ी मानता हूं मैं जानता हूं आप ये कर सकते हैं भारत के युवा ये लक्ष हासिल कर सकते हैं मेरा सबसे ज़्याजा भरोसा आप सभी पर है भारत के युवाओं पर है मैं मेरा युवा भारत मेरा युवा भारत संगड़न से जिस देजी के साथ देखते कौने कौने में युवा जुड़ है उससे भी बहुत उत्साहित हो मेरा युवा भारत माय भारत संगड़न की स्थापना के बाद ये पहला युवा दिवस है अभी संगड़न को बने 75 दिन भी पूरे नहीं हुए हैं और एक करोड़ दस लाग के आस्पाद युवा इसमें अपना नाम रेजिस्टर करा चुके मुझे विश्वास है आपका सामर्थ आपका सेवाभाव देश को समाज को नई उचाई पर ले जाएगा आपका प्रयास आपका परिश्रम युवा भारत की शक्ति का पुरी दुनिया में पर्चम लहराएगा मैं माई भारत संगर्ण में रिजिस्टर करने वाले सबी वाओं का आज विशेश अभिनंदन करता हूं और मैं देख रहा हूं माई भारत में रिजिस्टर सेंड में हमारे युवा और हमारी यूतियां दोनों के विच में कौंपिटिशन चलती है कौन जाजा रिजिस्टरी करवा है कभी यूवक आगे निकल जाते हैं कभी यूतिया आगे निकल जाती है बड़ी जोरों कि इस परधा चल रही है साथियों हमारी सरकार को अब दस साल हो रहे हैं इन दस वर्षों में हमने पूरा प्रयास किया है कि युवाओं को खुला आसमान दे युवाओं के सामने आने वाली हर रुकावट को दूर करे आज चाहे सिक्षा हो रोजगार हो एंटर्पिनर्शिप या इमर्जिंग सेक्टर्स हो स्टार्टप्स हो स्कील्स या स्पॉर्ट्स हो देश के युवाओं को सपोर्ट करने के लिए हर छेत्र में एक आधुनी डाइनेमिक एको सिस्टिम तयार हो रहा है आपको 21 सदी की आधुनिक सिक्षा देने के लिए नई राष्टियस सिक्षा निती लागू की गई है युवाओं के लिए अब देश में आधुनी स्किलिंग इको सिस्टिम भी तैयार हो रहा है हाथ के हुनर से कमाल करने वाले नव जवानों की मदद के लिए पीम विश्व कर्मा योजना शुरू की गई है पीम कौशल विकास योजना के मदद से करोरों युवाओं को स्किल से जोड़ा गया है देश में नए आएटी नए एन आएटी लगातार खुलते जा रहे हैं आज पुरी दुनिया भारत को एक स्कील फोर्स के रुपे देख रहे हैं विदेश में हमारे हुआ अपना कौशल दिखाया अपाएं इसके लिए सरकार विदेश जाने वाली वाओं को ट्रेंडिंग भी दे रही हैं फ्रांस जर्मनी यूके ऑस्टेलिया इटली ऑस्टिया जैसे अनेक देशों के साथ सरकार ने जो मोबिलिटी समझोते किये हैं उसका बड़ा लाब हमारे वाओं को मिलेगा साथियों युवाओं के लिए नए अवसरों का आस्मान खोला जाए सरकार इसके लिए हर छेत्र में पूरी शक्ति से काम कर रही हैं देश में ड्रोन सेक्टर के लिए नियम सरल बनाए गए हैं सरकार आठ्स एनिमेशन विज्यूल इफेक्स गेमिंग और कॉमिक सेक्टर को प्रमोट कर रही हैं अटमिक सेक्टर स्पेस और मैपिंग सेक्टर को भी खोला गया है आज हर छेत्र में पिछली सरकारों से दो गुनी ती गुनी रप्तार से काम किया जा रहा है यह जो बड़े बड़े हाइवे बन रहे हैं वो किस के लिए है आपके लिए भारत के युवाओं के लिए यह जो नहीं नहीं बंदे भारत त्रेने चल रही है वो किसकी समनेत के लिए आपके लिए भारत युवाओं के लिए हमारे लोग विदेश जाते थे वहाँ के पॉर्ट वहाँ के ऐर्रपॉर्ट देखकर सोथे थे कि भारत में सख कब होगा आज भारत के एरपोर्ट्स दुनिया के बड़े से बड़े एरपोर्ट का मुकाबला कर रहे हैं कोरोना के समय आपने देखा हैं विदेशों में बैक्शिन के सर्टिपिकेट के नाम पर कांगे ठमाया जाता है यह भारत है जिसने हर भारतवाजी को बैक्शिन लगाने के बार डीजिटल सर्टिपिकेट दिया अज दुनिया के कितने ही बड़े देश है जहां पर लोग मोबाइल डेटा इस्तिमाल करने से पहले सो बार्थ होते हैं वहीं आप भारत के युवाज है जो इतना सस्ता मोबाइल डेटा इस्तिमाल कर रहे हैं कि दुनिया के लोगों के लिए जूबा है कलपना से परे हैं साथ क्यों आप देश का मिजाज भी युवाज है और देश का अंदाज भी युवाज है और जो युवा होता है वो पीछे नहीं चोता पीछे नहीं चलता वो स्वयम लीड करता है इसलिए आज टेक्नोलोजी की फिल्ड में भी बारत फ्रंट से लीड कर रहा है चंद्रयान और अधित्य एलवन उसकी सफलता हमारी आखों के सामने मेडिन इंडिया आइनस विक्राम जब समंदर की लहरों से टकराता है तो हम सभी का सीना चोड़ा हो जाता है जब लान किले से मेडिन इंडिया तोब करती है तो देश में नई चेतना जग जाती है जब भारत में बना फाइटर प्लेन तेजस आसमान की उंचाई नापता है तो हम गर्व से भर जाते हैं आज भारत में बड़े-बड़े मॉल से लेकर चोटी-चोटी दुकान तक हर तरफ यू-पी-आई का इस्तमाल हो रहा है और दुनिया हैरान है अमरुतकाल का आरम गरों से भरा हुआ है अब आप युवाओं को इस अमरुतकाल में इससे भी आगे लेकर जाना है विख्षित राष्ट बनाना है साथियों आपके लिए यह समय सपनों को विस्तार देने का समय है अब हमें केवल समस्याओं के सबादान नहीं कोजने हैं हमें केवल चुनोतियों पर विजय नहीं पानी हैं हमें खुद अपने लिए नए चैलेंजी तै करने होगे हमने फाइव ट्रिलियन एकोनोमी का लग्स सामने रखा है हमें दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बनना है हमें आत्मनिर पर भारत भ्यान के सपने को सिद्धी देनी है हमें सर्वेसिस और आईटी सेक्टर की तरह भारत को विश्व का मैनुफेक्टरिंग हब भी बनाना है इन आकांच्छाओं के साथ साथ बविश्य के प्रती हमारी जिम्मेदारियां भी है जलवाई परिवर्तन की चुनाती हो प्राकुरतिक खेती को बढ़ावा देना हो हमें लक्ष बना करता है समय में इन्हें प्राप्त करना है साथियों अमरित काल की आज की युवापीडी पर मैंने विश्वास की एक और बज़व है और वो खास बज़व है इस कालगण में देश में वो युवापीडी तयार हो रही है जो गुलामी के दबाव और प्रभाव से पुरी तरह मुक्त है इस पीडी का युवाप खुल कर कह रहा है विकास भी और विरासत भी यह लोग आईरुवेद तो हमारे देश में योग हो याईरुवेद हो हमेशा भारत के लिए एक पहचान के रुप में रहा है लेकिन आज धादी के बाद इन्हें ऐसे ही भुला दिया गया आज दुनिया इन्हें स्विकार कर रही है आज भारत का युवाप योग आईरुवाद का ब्रेंड एम्बिसेडर बन रहा है साथियों आप अपने दादा दादी अपने नाना नानी से पूछिएगा वो आपको बताएंगे कि उनके दौर में रसोई में बादरे की रोटी, कोदो, कुड़की, रागी, जवार यही तो हुआ करता था लेकिन गुलामी की मानसिक्ता में इस अन्न को गरिभी के साथ जोड दिया गया इन्हें रसोई से बाहर कर दिया गया और यही अन्न मिलेट्स के रूप में, सूपर फूड के रूप में वापस रसोई में पहुंच रहे है सरकान ने इन मिलेट्स को, मोटे अनाच को स्री अन्न की पहचान दी है अब आपको इन स्री अन्न का बैंड एम्बेसेडर बनना है स्री अन्न से आपकी सहेद भी सुद्रेगी और दोस्त देश के छोटे किसानों का भी बला होगा साथियों, आखिर मैं एक बार राजनीती के माध्यम से देश की सिवा की भी करूँगा मैं जब भी ग्लोबल लीडर्स या इनोवेटर से मिलता हूँ तो उन्हें मुझे एक अधभूत आशा देखती है इस आशा की इस आकांशा की एक वेज़े है डेमोक्रेसी लोगतंत्र भारत मधर अब डेमोक्रेसी है लोगतंत्र की जननी है लोगतंत्र में युवाओं की भागिदारी जितनी अधीक होगी राष्ट का भविश उतना ही बहतर होगा इस भागिदारी के कई तरीके हैं अगर आप सक्रिय राजनिती में आते हैं तो आप परिवारबाद की राजनिती के प्रभाव को उतना ही कम करेंगे आप जानते हैं कि परिवारबाद की राजनिती ने देश का कितना नुक्सान किया है लोगतंत्र में भागिदारी का एक और महत्वपुन तरीका है कि आप अपनी राय बोड के जरिये जाहिर करें आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो इस बार जीवन में पहली बार बोड डानेंगे फर्स टाइम बोडर्स हमारे लोगतंत्र में नई उर्जा और शक्ति ला सकते हैं इसलिए बोड करने के लिए आपका नाम लिष्ट में आएं इसके लिए जल्दी से जल्दी सारी प्रक्रिया पुरी कर लीजिए आपके पुलिटिकल व्यूज से जादा जरूरी है कि आप देश के भविष्ट के लिए अपना वोट डालते हैं अपनी भागीदारी कराते हैं साथियों अगले पचीस वरसों का ये अमरत काल कि वाप अपने कर्तवियों को सर्वों पर रखेंगे तो समाज भी आगे बढ़ेगा देश भी आगे बढ़ेगा इसलिए आपको कुछ सुत्र याद रखने होगे जितना हो सके आप लोकल को स्थानिय प्रोड़क को प्रमोट करिए मेड इन इंडिया प्रोड़क का ही इस्तमाल करिए किसी भी तरह की ड्रग्स और नसे की लट से बिलकुल जूर रहिए इन्हें अपने जीवन से दुर रखिये और माताओं बहनों बेटियों के नाम अब शब्दों का गालियों का इस्तमाल करने का जो चलन है उसके खिलाब आवाज उठाईए इससे बंद करवाईए मैंने लाल के से भी इसका आगरत किया अज फिर से दोहरा रहा है साथियों मुझे विश्वास है आप सब हमारे देश का एक एक युवा अपने हर दाइत्व को पूरी निष्टा और सामर्थ से पूरा करेगा ससक्त समर्थ और सक्षम भारत के स्वप्र की सिद्धियों जो दीप हमने जलाया है वो इसी अमर्थ कान में अमर्थ जोती बन कर विश्व को प्रदिप्त करेगा इसी संकल्प के साथ आप सभी का बहुत बहुत धनवार भारत माता की दोनों बुठी बन करके पूरी ताकत से आप जिस राज्य से आये हैं वहां तक आपकी आवाज पहुत ने चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बन्दे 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 बन् बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी आपका एक एक शब्द हम सभी के लिए प्रेना का सुरूत है जो हमें अपने राश के लिए कुजवल और अधिक प्रगिती शील भविश्य की दिशा में काम करने के लिए प्रेरित करता है एक नया इतिहास हमें रचना है अमरित काल में हमारे लिए ये कर्तव यकाल है सभी को मिलकर ये इतिहास रचना है एक नया भारत एक विक्सित भारत बनाना है आपके ये शब्द हम सभी को प्रेना देते हैं बहुत बहुत धनिवाद हमारे पिता तुले हमारे पंद प्रधान को हम सभी में एक लोग प्रज्वलेद करने का अब देवी सजनो इस जोश इस उमीद इस उत्साहा को बनाई रखिये हमारे पनप्रधान, हमारे यशस्वी प्रधान मंत्री जी ने हमें आज दिशा दिखाई कि किस तना से हमें अगले 25 साल में जो हमारे लिए हमारे का तव्यकाल है